Hello friends, jigisha's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम Rava Kesari बनाएंगे। ये Rava Kesari की रेसिपी साउथ इंडियन रेसिपी है। ये साउथ इंडियन डेजर्ट है। ये खाने में बहुत ही यम्मी लगता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स, रेसिपी देखने के बाद अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके भी मुझे बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी। फ्रेंड्स, ये जो Rava Kesari है ये घर में आपके सबको बहुत पसंद आएगा, ये मेरा वादा है। आप इस रेसिपी को फॉलो करें और बनाइए Rava Kesari. अगर घर में मेहमान आ जाए तो आप इस रेसिपी को झटपट से बना के रेडी कर सकते हैं और ये बहुत ही यम्मी लगता है। फ्रेंड्स, रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें। रेसिपी के आखिर में मैं आपको केसर के बारे में कुछ जानकारी दूंगी कि अगर आप केसर ख़रीदने जाए तो ये केसर असली है या नकली, इसकी पहचान आपको कैसे करनी है, कैसे आपको मालूम होना चाहिए कि ये असली है या नकली, इसकी जानकारी मैं आपको दूंगी। तो आप रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलो झटपट से बनाते हैं Rava Kesari. Rava Kesari बनाने के लिए सबसे पहले हम तीन कटोरी पानी को उबलने रखेंगे। यहाँ पर मैंने गर्म पानी के अंदर केसर को भिगो के रखा है और इसके अंदर मैंने दो चुटकी orange food color डाला है। आप देख सकते हैं कि पानी अच्छे से उबल गया है। अब पानी को मैं साइड में रख दूंगी और फिर से एक कढ़ाई के अंदर ghee डाल के गर्म होने रख दूंगी। यहाँ पर मैं एक कटोरी से थोड़ा कम ghee डालूंगी। हमने तीन कटोरी पानी लिया था तो एक कटोरी से थोड़ा कम ghee डालेंगे। ये देसी ghee है, घर पे बना हुआ। मैं ghee को फ्रीज में रखती हूँ तो इस तरह का है। अब ये गर्म हो जाएगा, अच्छे से पिघल जाएगा। अगर आप मेरी ghee बनाने की रेसिपी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसकी लिंक दे दूंगी, आप देख सकते हैं। ghee हमारा अच्छे से पिघल गया है। अब मैं इसके अंदर एक कटोरी सूजी डालूंगी और धीमी आंच पर इसको भूनूंगी। आप चाहे तो रवा का यूज़ भी कर सकते हैं। सूजी थोड़ा मोटा वाला दाना होता है और रवा थोड़ा बारीक पिसा हुआ होता है। आप जो डालना चाहे डाल के इस रेसिपी को बना सकते हैं। सूजी दानेदार होते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा बनता है।
यहाँ पर मैं थोड़ा घी और मिलाऊँगी। मुझे थोड़ा कम लगता था, मैंने बिना माप के ही घी को डाला है। अगर आप माप से बनाना चाहे तो एक कटोरी से थोड़ा कम घी ले सकते हैं, परफेक्ट मेज़रमेंट रहेगा। ये धीमी आंच पे इसको लगातार भूनेंगे। सूजी हमारी अच्छे से भून गई है, आप देख सकते हैं ये फूल गई है और घी भी सेपरेट हो गया है। जैसे ही सूजी फूलने लगती है तो घी अपने आप सेपरेट हो जाता है। आप देख सकते हैं इसमें छेद हो रहे हैं, मतलब कि सूजी अच्छे से भून गई है। और जब सूजी भूनते हैं तो बहुत ही बढ़िया मीठी मीठी खुशबू भी आती है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। अब मैं इसके अंदर जो हमने तीन कटोरी पानी को उबाल के रखा था वो डालूँगी और इसको इस तरह से गोल गोल हिलाते हुए चलाऊँगी। गैस की आंच को मैंने फास्ट कर दिया है। अब मैंने जो केसर को भिगो के रखा था उस पानी को भी डाला है। इसके अंदर मैंने दो चुटकी orange food color भी मिलाया था केसर से। इसके अंदर अच्छे से फ्लेवर आते हैं और हल्का सा रंग भी आता है। फ्रेंड्स, इस रेसिपी का नाम Rava Kesari है तो केसरी कलर तो दिखना चाहिए और केसर से इतना केसरी कलर दिख नहीं रहा था तो मैंने इसी कारण दो चुटकी orange food color मिलाया है। आप अगर इसे स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बिना भी ये हलवा बहुत ही यम्मी बनेगा। इसे हम इसी तरह से फास्ट गैस पर इस तरह से लगातार हिलाते हुए चलाएंगे, तब तक हिलाते रहेंगे कि हलवे का सारा पानी जब तक सूख ना जाए तब तक हिलाएंगे। देखिए इसके अंदर से सारा पानी सूख गया है। अब मैं इसके अंदर आधी कटोरी चीनी डालूंगी। ये परफेक्ट मेज़रमेंट है। एक कटोरी सूजी, तीन कटोरी पानी, एक कटोरी से थोड़ा कम घी और आधी कटोरी चीनी। अगर आप इस मेज़रमेंट से इस रेसिपी बनाएंगे तो आपकी परफेक्ट रेसिपी तैयार होगी। अब हम इसे लगातार हिलाएंगे। Rava Kesari बनके तैयार हो गया है। इसके अंदर से घी सेपरेट होने लगा है और इसने कढ़ाई भी छोड़ दी है, मतलब कि ये बनके तैयार है। यहाँ पर मैं ilayachi powder, sukhe nariyal ka bura, खसखस, किशमिश, kaju badam सब डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। यहाँ पर मैंने गैस धीमी की है। जैसे ही मैं इसे मिक्स कर लूँगी मैं गैस ऑफ कर दूँगी। थोड़ा घी मैं और डालूँगी। हलवे में थोड़ा आगे बढ़ता घी होता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है, थोड़ा ही एक टीस्पून जितना ही डालूँगी।
अब मैं गैस बंद कर दूँगी और हलवा को सर्व करूँगी। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबको असली केसर कैसा होता है इसकी जानकारी दूँगी। ये जानकारी मैं खुद कश्मीर से लेके आई हूँ। तो ये केसर है और केसर के धागे को मैंने पानी में भिगो के रखा था। तो केसर के धागे का जो ऊपर का हिस्सा है, ऊपर का भाग ये गोल है और नीचे पूंछ जैसा है। तो ये है असली केसर की पहचान कि जब भी केसर खरीदे तो इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए कि केसर के धागे के ऊपर का हिस्सा होता है गोल और नीचे पूंछ जैसा। ये है असली केसर। देखिए, सारे केसर के धागे ऐसे ही है। ऐसा नहीं है कि पानी में फूलने के बाद ऐसा होता है। डिब्बे में भी आपको पता चल जाएगा कि केसर के मुंह का जो ऊपर का भाग है वो गोल होता है और नीचे पतली सी पूंछ जैसा होता है। तो फ्रेंड्स, आप इसी तरह का केसर देख के खरीदे। फ्रेंड्स, मैंने आपको केसर के बारे में जो जानकारी दी वो आपको कैसी लगी और मेरी रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।